जा रहे हैं वो और कोई नहीं है यहवा सिन्वा है जिसे इस्राइल हमास का बिनलादीन कहता है उसी के एक इशारे पर इस्राइल में आतंक की इबारत लिखी वरी अब उसे ठेकाने लगाने के लिए नित्मियाहू बेताब है इस्राइल उसके खाट में के लिए ताबर तोड तो गाजा में हमले भी कर रहा है। गाजा में हमास का बिन लादेन। नेतन याहू करेंगे हमास का सर्वनाश। हमास का ये वो चहरा है जिसे इसरेल अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है। यही वो चहरा है जिसने इसरेल पर हमले का ब्लू प्रिंट तयार किया। यही वो चेहरा है जिसने हमास के आतंख्यों को हैवानियत के हनेपार करने की हिदायत नी इसका नाम है यायास सेनवार घाजा पट्टी में जब एजरेल ताबरतोर हमलों को अंजाम दे रहा था और एक-एक करके हमास के कमांडरों को मौत के घाट उतार रहा था उस वक्त बहुत ही बेसबरी से अगर किसी के खात्मे का इंतसार इसरेल की सेना को है तो वो है यायास सेनवार यायास सेनवार वो दिमाग है जसने मुहम्मद दैफ के साथ मिलकर इसरेल पर हमले का मास्टर प्लान तेयार किया और ये सब कुछ इतने खुफिया तरीके से किया गया कि दुनिया की सबसे बेतरीन खुफिया एजनसी मुसाद को भी भनक नहीं लगी यहां तक दावा किया जा रहा है कि अपने इस प्लैनिंग को अंजाम देने के लिए सिन्वार और तैफ ने इरान से फंड हासिल किया लेकिन उन्हें भी मालूम नहीं था कि हमास किस तरीके से इस्राइल पर हमला करने वाला है यही वज़ा है कि याया सिन्वार को इस्राइल फिलिस्तीन का बिन ला देन कहता है हमास का शैतान दिमार साट साल का याया सिन्वार गाजा में हमास का हिट है सिन्वार में इस्राइल की जेल में बिताए हैं 24 साल 2011 में एक इस्राइली सैनिक के बदले रहा हुआ 7 अक्टूबर के हमले में मारे गए 1300 इस्राइलियों का कातिल 7 अक्टूबर के حملे का मास्टर माइंड है सिन्वार सिन्वार को खान योनिस का कसाई कहा जाता है हमास के मिलिटरी योनिट का चीफ है सिन्वार इज्रेल पहले ही कह चुका है कि 7 अक्टूबर का हमला इज्रेल पर 9-11 जैसा हमला है और इस हमले को अंजाम तक पहुचाने में जिसका हाथ है वो है यायास सिन्फार और वो अलकाइदा की तरह हमास का बिन लादेन है जिसे किसी भी हाल में इसरैल देर करने की कोशिश में जुटा है और इसी के लिए इसरैल गाजा में ग्राउंड मिलिटरी ओपरेशन शुरू हो सकता है और इसरैल किसी भी हाल में उस शक्स को नहीं छोड़ने वाला जिसने इसरैल पर इतने बड़े हमले की साजिश रची